हेलो फ्रेंड्स, मैंने कल कुछ Summer flowering plants जिनमें परमानेंट हैं, कुछ सीजनल हैं और कुछ मैंने planters की भी शॉपिंग की है। ये वीडियो आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और कुछ 3-4 हफ्ते पहले मैंने नर्सरी से शॉपिंग किए थे प्लांट्स की, उनको मैंने रिपोर्ट किया हुआ है। तो देखिए ये वाला प्लांट चाइना पाम, इसको मैंने इस पॉट में 2 हफ्ता हुआ रिपोर्ट किया हुआ है। और एक मैं बहुत अच्छा सा बड़ा सा 18 इंच का लाई थी पॉट, तो उसमें मैंने ये क्रिसमस ट्री देखिए, इसको तो नेक्स्ट डे ही मैंने रिपोर्ट कर दिया था। देखिए यहाँ पर इसमें मैंने क्रिसमस ट्री को रिपोर्ट किया हुआ है। और इसी के साथ चाइना पाम के साथ ही मैं 2 और प्लांट लेकर आई थी, तो उनको भी मैंने 15 दिन हुआ रिपोर्ट किया हुआ, तो इनको मैंने इस साइड रखा है। तो लाने के 1 हफ्ता 10 दिन के बाद ही मैंने इन सबको रिपोर्ट किया है। तो इस साइड देखिए मैंने रखा हुआ है, थोड़ा शेड है इधर तो अच्छा है रिपोर्ट के बाद। तो ये देखिए एक फाइकस वेरीगेटेड वाला लाया था तो इसमें रखा है। और ये रबर प्लांट, इसको मैंने ये 8 इंच के ही पॉट में रिपोर्ट किया है। और इसमें देखिए एक मैंने कटिंग भी कहीं से मिली तो मैंने रबर प्लांट की कटिंग लगाई हुई है। और इसमें आपको कुछ पत्तियां वगैरह नज़र आ रही होंगी नीचे काफ़ी, तो ऊपर से ये वाइन है तो ये वाइन झड़ती रहती है हवा चलने से, तो सब उसमें पड़ता रहता है। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ जो मैंने कल शॉपिंग किया है। तो उसमें एक देखिए मैंने ये किया हुआ है, चांदी का पौधा है ये, और इसमें थोड़ी सी 4-6 पत्तियां हैं, छोटा सा गमला है, बहुत ही नाजुक सा है, तो मैंने इनको यहीं पर रखा है कि यहाँ शेड रहता है। और कुछ मैंने ये पीट मॉस लिया हुआ है, एक बैग पीट मॉस ले लिया है मैंने, और साथ ही मैंने एक बैग ये खाद लिया हुआ है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने जो और सारी शॉपिंग जो समर के लिए जो किया हुआ है वो क्या क्या चीज़ें हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पर मैंने रखा हुआ है सारी चीज़ें। तो मुझे बहुत अच्छी लगी थी ये बास्केट वहाँ पर, तो मैंने ये बास्केट ही है, ये प्लांटर है, बास्केट कहेंगे क्योंकि इसको लटका सकते हैं अगर इस तरह की रॉड है या कोई ऐसी चीज़ है। तो मैंने दिमाग में नर्सरी में ही आया कि मैं इसे ले लेती हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ ना कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ मैं कील लगा सकूँ ज़्यादा या कहीं रॉड है तो उसे लगा सकूँ। तो इसको मैं कहाँ लगाऊंगी अभी मैं दिखाती हूँ। बहुत ही अच्छी मजबूत है और इसमें देखिए इसका प्राइस भी बहुत ही रीज़नेबल है, 1 रियाल 200 लिखा है लेकिन उसने 1 रियाल का दिया। और इसमें देखिए ड्रेनेज होल भी बहुत अच्छा है देखिए। और इसको अगर हम लगाते हैं तो जैसे कि इस तरीके की जगह है ये, यहाँ पर ये देखिए ये रॉड है, तो अब हम यहाँ पे लगा सकते हैं, यहाँ पे 2 या 3 लगा देंगे तो ये बहुत अच्छा लगेगा, नीचे भी बास्केट ऊपर भी बास्केट, तो ये कॉर्नर अच्छा हो जाएगा।
प्लांटर के साथ साथ मैं लेकर आई हूँ कुछ Seasonal flowering plants ही कहेंगे। ये देखिए विंका के, ये तो समर में भी चलते हैं, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं और विंटर में भी। तो ये मैं 3 ही 4 लेकर आई हूँ, ज़्यादा नहीं, उसने ऐसे ही मेरे इसमें डाल दिया, मैंने कहा 3-4 दे दो, पहले से मेरे पास और है। और ये जीनिया है, जीनिया भी बहुत अच्छे समर में फ्लावरिंग करते हैं। तो ये तो मैं सीजनल 2 लेकर के आई हूँ। और साथ ही जो है देखिए मेरे पास ज़्यादा जगह नहीं, नहीं तो मैं बहुत प्लांट्स लेकर आती समर के। मुझे परमानेंट ख़रीदने का बहुत शौक़ है, क्योंकि यहाँ पर गर्मी बहुत होती है, सीजनल वाले जल्दी ख़त्म होते हैं, ख़राब हो जाते हैं। ये देखिए ये लेकर आई हूँ एक मैं रंगून क्रीपर। तो रंगून क्रीपर देखिए मैंने पहले भी लाया था और बहुत ख़राब गर्मी थी और हम लोग छुट्टी चले गए थे तो वो ख़राब हो गया। एक साल उसने बहुत अच्छी फ्लावरिंग की। तो क्रीपर क्या है कि इस तरह ट्रेलिस है तो इसमें ऐसे लग जाएगी, या फिर जैसे कि किसी बड़े पॉट में रख दिया तो पॉट यहाँ रख करके और फिर उसको ऊपर इस तरह चढ़ा देंगे तो वो चढ़ जाएगा। इसके साथ यहाँ लमांडा भी चढ़ता रहेगा। या फिर मैं यहाँ पर रख करके इधर स्पिनच है, मालाबार स्पिनच वाइन लगाया है, इधर चढ़ाया तो इसको भी चढ़ा देंगे अगर। तो आप लोग मुझे बताइए कि मैं इसे किधर चढ़ाऊँ, किधर रखूँ, क्योंकि मेरे गार्डन में ज़्यादा जगह नहीं है, चारों तरफ प्लांट्स है, अंदर भी बाहर भी। इसके लिए मुझे जगह बनानी है रंगून क्रीपर के लिए। और ये जो बास्केट है फ्रेंड्स, ये बास्केट देखिए, इसको मेरा दिमाग में आ रहा है कि जैसे इस तरह की चीज़ों को तो मैंने लटकाया है सारी बास्केट को, इसको कहाँ लटकाऊंगी। तो ये देखिए ये मैंने सोचा कि कुछ बास्केट तो उधर लटका दिया और कुछ मैंने यहाँ देखिए लटका दिया है। तो इस तरीके से अगर लटका दें तो ये कितनी अच्छी लगेगी, लगा दें। और ऊपर भी सारे फ्लावरिंग बोगनविलिया के हो रहे हैं और नीचे भी जो है ये सारे के सारे यहाँ पर हैं। और अगर और मुझे मिला ना, उसके पास 5-6 ही थी, मैंने उससे कहा ऑरेंज दे दो, रेड दे दो, तो उसके पास नहीं थी और उसने कहा एक हफ़्ते बाद आना। देखिए इधर भी कितना अच्छा लग रहा है, तीनों मैंने लगा दिया। तो मैं फिर से जाऊंगी एक हफ़्ते बाद, अगर मुझे मिली ना सब कलर की इस तरीके की ये प्लांटर तो मैं लेकर आऊँगी और कुछ को मैं इस साइड लगा दूँगी। देखिए ये जो हमारा ट्रेलिस गया हुआ इसमें एक एक करके लगा दूँगी, जैसे ये सब लगा है नीचे वाला ये सब पर्सलेन, और कुछ को मैं यहाँ पर लगा दूँगी, इस ट्रेलिस में लटका दूँगी। तो ये बहुत अच्छा एरिया हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स आप लोग भी इसी तरीके के plants, planter, summer flowering plants, seasonal flowering plant सब लेकर के आइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.